नमस्कार दोस्तों, मैं Gangesh Shukla Asha I S YouTube channel पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप मेरे पीछे एक क्वेश्चन देख पा रहे होगे, यह क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था, जो कि आर्ट एंड कल्चर के रिगार्डिंग है। अब जो ये चैनल पे नए आए हैं या फिर जिन्होंने आज तक कभी मेंस का कोई एग्ज़ाम नहीं दिया है, उनको पहले से मैं बता दूँ कि मेंस अगर आप देने जाओगे तो प्रॉपरली दो तरीके से क्वेश्चन आते हैं जिसमें वर्ड लिमिट होती है। एक 150 वर्ड्स का होता है, एक 250 वर्ड्स का होता है। तो ये जो हमारे सामने क्वेश्चन दिया गया है 150 वर्ड्स का है। तो 150 वर्ड्स में हमको ऐसी सप्लीमेंट्री दी जाती है, मेनली एक प्रॉपर एक सप्लीमेंट्री होती है जिसमें 10 क्वेश्चन 150 वर्ड्स के होते हैं, 10 क्वेश्चन 250 वर्ड्स के होते हैं। प्रॉपर UPSC का एग्जाम होता है। और अगर कोई state पीसीएस का एग्जाम है तो 150 वर्ड्स का होगा, जिसमें सारे के सारे क्वेश्चन 15 या 20 क्वेश्चन 150 वर्ड्स के होंगे। जो भी 150 वर्ड्स के जो क्वेश्चन होंगे उसमें हमेशा ऐसे दो पेज दिए रहेंगे, ठीक है। आपको एक प्रॉपर एक क्वेश्चन होगा ऊपर, फिर नीचे स्पेस होगा जिसमें आपको यहाँ पे ये सेक्शन डिवाइड होगा। यहाँ पे ही सिर्फ आपको इतने में ही लिखना है, यहाँ पे नहीं लिखना है, ठीक है। ये जो एरिया है यहाँ पे नहीं लिखना है, डू नॉट राइट, ठीक। अब ये मेंस के बारे में क्यों बता रहा हूँ इतना, क्योंकि मेंस ही जो है एक ऐसा पेपर है, ऐसा स्टेज है जो कि आपको इंटरव्यू में ले जा सकता है। और इंटरव्यू का जो वेटेज होता है मेनली 15% या 20%, 80% जो मेन मसाला, जो मक्खन है, जो पूरा मेन अपने पास पावर रखता है आपको लिस्ट में लाने से लेकर रैंक दिलाने तक, वो सिर्फ मेंस की एग्ज़ाम ही रखती है, क्योंकि 80% मार्क्स आपको मेंस ही देता है। तो हमको मेंस पे फोकस होना चाहिए। और प्रीलिम्स, प्रीलिम्स क्या है? प्रीलिम्स तो सिर्फ और सिर्फ आपको दूसरों से अलग करना है, लाखों में से हज़ारों निकालने हैं, लेकिन यहाँ से हज़ारों में से सिर्फ 100 निकालना है। तो मेंस का एग्ज़ाम बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक। तो मेंस के बारे में हमें सब कुछ पता होना चाहिए। तो मेंस के बारे में ये हमको प्रॉपर सप्लीमेंट्री पता हो गई। अब सर आपने तो मेंस का एक क्वेश्चन दिया हुआ है, तो हम मेंस की क्या आंसर राइटिंग करेंगे? नहीं, प्रॉपर आंसर राइटिंग हमको जो है खुद से ही करनी है। लेकिन आंसर राइटिंग जो है उसको कैसे करना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो प्रीलिम्स में प्रिपेयर कर रहे हैं, प्रीलिम्स के रिलेटेड ही पढ़ रहे हैं और मेंस का आंसर राइटिंग लिखते ही नहीं है। हफ्ता दो हफ्ता हो जाता है, एक ऐसे नहीं लिखते, एक मेंस का कोई भी क्वेश्चन नहीं लिखते। क्यों? कि सर हमारा तो मेंस का कोई प्रिपरेशन ही नहीं हुआ है, हम तो अभी प्रीलिम्स में बिजी है, हमको तो सर क्वेश्चन ही नहीं मिलते, मेंस के क्वेश्चन कहाँ से लाए, सर चेक किससे करवाए, सर मेंस का कोई मॉड्यूल ही नहीं खरीदा हमने, सर मेंस का तो जो है हमको अभी तक पता ही नहीं है कि हम उसमें इंट्रोडक्शन कैसे स्टार्ट करें, कंक्लूजन कैसे लिखें। तो ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है। मेंस के लिए प्रॉपर एक फ्रेमवर्क होना चाहिए जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। मेंस का आंसर राइटिंग आप कैसे करोगे, पहले तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ये गांठ बांध के रख लो।
अब कोई भी मेंस का जो क्वेश्चन आता है वो ऐसे हवा में नहीं आ जाता। क्यों? उसका मैं प्रूफ दूंगा आपको। हवा में क्यों नहीं आता? क्योंकि इसके ऑलरेडी लिंक्ड बन चुके होते हैं, इसके पहले ऑलरेडी लिंक बन चुका है। इस क्वेश्चन से आने से पहले ऑलरेडी प्रीलिम्स में ऑलरेडी दो तीन बार पूछा चुका है इसके रिलेटेड क्वेश्चन। विश्वास नहीं आ रहा होगा आपको, देख लीजिए। पहले तो ये बता देता हूँ कि ये जो हमारा पूरा का पूरा लेक्चर रहेगा, ये पहले तो आपको मैंने एक प्रीलिम्स, अ, मेंस का एक क्वेश्चन दे दिया, इसके बाद मैं प्रूफ दिखाऊंगा कि ये जो क्वेश्चन आया है ये ऐसे उड़ के नहीं आया है, इसके पहले ऑलरेडी इसके रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं प्रीलिम्स में। मेंस में तो पूछे गए ही होंगे, लेकिन हम प्रीलिम्स के थ्रू कैसे, क्योंकि हमको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस करना है। क्या करना है? एनालिसिस करना है, रट्टा नहीं मारना है। एनालिसिस करोगे तो ही उसको मेंस में लिंक कर पाओगे। तो ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ऑलरेडी प्रीलिम्स में दो तीन बार पूछा चुका है रॉक कट आर्किटेक्चर के रिगार्डिंग, ठीक। तो आपको मैं लेक्चर का पूरा मॉड्यूल बताता हूँ कैसे करेंगे। पहले तो ये देखेंगे कि भाई प्रीलिम्स में कहाँ पूछा चुका है, तो प्रीलिम्स में तीन क्वेश्चन आ चुके हैं, एक ये, दूसरा ये, तीसरा ये। तो अब हम क्वेश्चन देखने के बाद हम देखेंगे कि सर हमको जो है कंटेंट भी चाहिए, तो कंटेंट कैसे देखेंगे? तो हर एक डायनेस्टी के रिगार्डिंग हम रॉक कट आर्किटेक्चर्स देखेंगे कहाँ कहाँ पे है, उनके आर्ट एंड कल्चर के मैपिंग के थ्रू देखेंगे। तो मैपिंग कैसे करेंगे? तो ये रहा कुछ इस तरीके से हम मैपिंग करेंगे, ठीक है। तो हम कुछ इस तरीके से मैपिंग करेंगे, हर एक डायनेस्टी को प्रॉपरली देखेंगे। मौर्य एम्पायर उसके रिगार्डिंग कहाँ कहाँ पे है rock cut architecture, Gupta dynasty उसके रिगार्डिंग कहाँ कहाँ है, फिर हम राष्ट्रकूटा डायनेस्टी उसमें देखेंगे, फिर सतवाहना डायनेस्टी उसमें कहाँ कहाँ पे है, फिर पल्लवा डायनेस्टी कहाँ कहाँ है। रॉक कट आर्किटेक्चर जो मेजोरिटी जो कि ज़्यादा फेमस है, एग्जाम में आप उनको लिखोगे तो आपको मार्क्स मिलेंगे, वो सब चीज़ें। फिर फाइनली हम लोग क्या करेंगे, एक इसी मेंस के आंसर, यानी ये जो क्वेश्चन हमने पूछा था अभी, ये जो यहाँ लिखा है, इसी क्वेश्चन को हम डील करेंगे और ये रहा आपका मेंस का ऐसे आंसर लिखेंगे प्रॉपरली, ठीक। तो उससे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि कैसे ये क्वेश्चन जो था, ये क्वेश्चन पहले कहाँ पूछा जा चुका है, ठीक। तो ये क्वेश्चन कहाँ पूछा जा चुका है, तो 2013 में अगर आप देखोगे तो रॉक कट आर्किटेक्चर के रिगार्डिंग एक क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन ये कह रहा था, तीन स्टेटमेंट थे, तीनों स्टेटमेंट से हमको पता करना था कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो जो पहला स्टेटमेंट था वो गलत था कि बादामी केव्स जो है सबसे ओल्डेस्ट है, नहीं, बाराबर केव्स है जो कि सबसे ओल्डेस्ट है। सेकंड में ही वही बाराबर रॉक केव के बारे में बात किया, लेकिन वो स्टेटमेंट गलत कर दिया। उसमें बोला गया कि भाई चंद्रगुप्त मौर्य ने बनाया हुआ है बारह बार रॉक कट केव्स, नहीं, वो अशोका ने बनाया है। तो दोनों स्टेटमेंट गलत, तो लास्ट वाला जो स्टेटमेंट था एलोरा केव्स वाला सही हो गया, ठीक। अगर आपने केव्स ना देखी हो बादामी वगैरह ये सब की, तो आप देख लीजिए। बादामी केव्स ये रही, बहुत ही पॉलिश्ड पिलर्स हैं, फ्लोर्स हैं। वहीं बारह बार रॉक कट के उस देखोगे तो बहुत ही अच्छे से एकदम प्री हिस्टोरिक तरीके से बनाया गया इन द सेंस. इसीलिए बारह जो बादामी वाला जो केव्स है ये oldest surviving rock cut caves नहीं है, यहाँ पे बारह बार आएगा, ठीक। तो ये आपका बारह बार रॉक कट केव्स है, जो कि बादामी से कितना ज़्यादा डिफरेंट दिख रही है। दोनों को अगर आप कंपेयर करोगे तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई नौसिखिया कोई बना के गया हो। और ये जो आपका बादामी की केव्स है ये बहुत ही ज़्यादा आई I T N हो, कोई आई I am से पढ़ के आया हो, वो बना के गया है, इन द सेंस ऐसा आप एग्जांपल लगा सकते हो। एलोरा केव्स अगर आप देखोगे तो एलोरा केव्स में सबसे ज़्यादा जो फेमस है ये आपके सामने जो दिख रहा है ये कैलासा टेम्पल है। कैलाश टेम्पल कैसे फेमस है? इसको जो है ऊपर से नीचे की तरफ बनाया गया है, ना कि नीचे से ऊपर की तरफ। अगर आप अपना घर वगैरह बनाया है आपने, या तो फिर अगर आप इंजीनियर हो, सिविल इंजीनियर अगर मेरा लेक्चर देख रहे होंगे तो उन्हें पता होगा कि जब कोई फ्लोरिंग, जो कोई अगर घर बनाया जाए, आपका कोई बंगला बनाया जाए, फ्लैट बनाया जाए, कुछ भी बनाया जाए, तो नींव डाली जाती है। पहले नींव डाली जाती है, फिर उसके ऊपर एक फ्लोर बनाया जाता है, उसके ऊपर फ्लोर बनाया जाता है। बट यहाँ उल्टा है, यहाँ पहले छत से स्टार्ट किया गया। एक बड़ा सा पहाड़ था, उस पहाड़ को छत से, ये पहाड़ था, पहाड़ के यहाँ से स्टार्ट किया कि भाई यहाँ पहले छत बनेगा, फिर ऊपर का सिक्स फ्लोर, फिफ्थ फ्लोर, ऐसे स्टार्ट किया गया, ठीक है। इसलिए जो है ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, ठीक। इसके ऊपर एक क्वेश्चन आया था, आर्कियोलॉजिकल हिस्ट्री ऑफ इंडिया में सबसे ज़्यादा पुराना केव कौन सा है, या फिर इसमें जो चार ऑप्शन दिए इसमें सबसे ज़्यादा पुराना स्कल्पचर या फिर आर्किटेक्चर कौन सा है। तो इसमें बताया गया भाई लिंगराज टेम्पल, तो ये गलत है, ठीक है, ये उतना ज़्यादा पुराना नहीं है। पुराना कौन सा है? Rock cut elephant at Dhauli. Dhauli में जो रॉक कट एलिफेंट है वो सबसे ज़्यादा पुराना था। तो आप देख पा रहे होगे कि हमारा जो मेंस का क्वेश्चन था उसी के रिगार्डिंग ये सारे क्वेश्चंस प्रीलिम्स में भी पूछे गए, ठीक। वहीं पे rock cut monument at Mahabalipuram, तो ये भी रॉक कट है, देख रहे हो आप, रॉक कट कीवर्ड को नोटिस करो, rock cut rock cut rock cut बार बार आ रहा है। तो ऐसे ही नहीं मेंस में क्वेश्चन उड़ के आ जाता है, वो ऑलरेडी पहले पूछा जा चुका है। बट हम क्या करते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सिर्फ रट्टा मारते हैं, एनालिसिस नहीं करते। अगर हम एनालिसिस करके चलेंगे तो हमारे पास कंटेंट भी होगा, हमारे पास प्लान भी होगा, हमारे पास स्ट्रेटेजी भी होगी, ठीक। इसके ऊपर अगर देखें तो बोधिसत्व पद्मपाणि, ये पेंटिंग किस केव में मिली है? तो अगर आप अच्छे से अगर आपने आर्ट एंड कल्चर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि जो अजंता की गुफाएं हैं वो गुफाओं में बुद्धिस्ट केव्स ज़्यादा है, 90% बुद्धिस्ट केव है, ठीक। तो ये अजंता की गुफाएं हैं। फिर अब देखते हैं एक एक अंपायर के रिगार्डिंग, क्योंकि हमको चाहिए कंटेंट, ठीक है, आंसर राइटिंग करना है तो हमको कंटेंट माँगता है। तो कंटेंट में हम देखते हैं मौर्य एम्पायर से स्टार्ट करते हैं। तो मौर्य एम्पायर में जब रॉक कट के उसके बारे में बात की जाएगी, वैसे मैंने ये पूरे मैप में सारे के सारे आर्ट एंड कल्चर बता दिए गए। तो जब मौर्यन एम्पायर में रॉक कट आर्किटेक्चर अगर आपको देखना हो तो आपको दो तीन जगह दिखेगी। पहला तो बाराबर रॉक कट केव्स, ठीक, तो ये बाराबर केव्स, यहाँ पर ऋषिलोमास केव्स भी है, सुदामा केव्स भी इसी के अंदर ही है, ठीक। तो Barabar caves, Rishilomas cave, Sudama caves सब इसी साइड में है, बाराबर हिल्स है, उसी जगह पे आपको ये केव्स दिखेंगे। दूसरा केव है नागार्जुना केव, इसे नागार्जुनी केव्स भी कहते हैं, जो कि कुछ इस तरीके से दिख रही होंगी आपको। I hope यहाँ पे दिख रहा होगा, ये नागार्जुनी केव्स है, ठीक। दूसरी केव्स अगर आप देखोगे तो ये मौर्यन केव्स, मौर्यन एम्पायर के रिगार्डिंग रॉक कट आर्किटेक्चर दिख रहा है। अब हम बात करते हैं गुप्ता डायनेस्टी की। गुप्ता डायनेस्टी में कौन से कौन सी रॉक कट आर्किटेक्चर्स दिख सकती है हमें? तो गुप्ता डायनेस्टी में हमको मेजोरिटी बाघ केव्स दिखती हैं। बाघ केव्स आपको दिख रही होंगी, ये बाघ केव्स हैं, ठीक। दूसरी कौन सी केव्स है? तो दूसरी अजंता केव्स है। गुप्ता डायनेस्टी कहा जाता है कि गोल्डन एज था रॉक कट आर्किटेक्चर का, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा प्रोग्रेस हुआ आर्किटेक्चर का, आर्ट एंड आर्किटेक्चर का। गोल्डन पीरियड कहा भी जाता है गुप्ता एम्पायर को कि it is the golden age of art and architecture during Gupta period. तो ये अजंता केव्स ये रही। उदयगिरी केव्स देख पा रहे होगे, उदयगिरी केव्स भी अजंता के जैसे ही दिख रही होंगी आपको, लेकिन कुछ थोड़ा दूर है उदयगिरी केव्स, ठीक। फिर गुप्ता डायनेस्टी ख़त्म होती है। अब कौन सी डायनेस्टी आती है? राष्ट्रकूटास। राष्ट्रकूटास में एलोरा की गुफाएं जो है वहाँ पे कैलाश टेम्पल राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के टाइम पे बना था। तो कैलाश टेम्पल आप देख पा रहे होगे, ये रहा कैलाश टेम्पल, ठीक। उसका दूसरा व्यू देखोगे तो आपको ये व्यू दिखेगा। फिर दूसरी डायनेस्टी कौन सी रहेगी? सतवाहना डायनेस्टी। सतवाहना डायनेस्टी में दो चैत्य थे, ठीक है, कान्हेरी चैत्य और कार्ले चैत्य। चैत्य और विहारास, ये आप पढ़ोगे जब बुद्धिज़्म पढ़ोगे। चैत्य और विहारास क्या होते हैं? चैत्य जहाँ पे पूजा की जाती है, विहारास मतलब जहाँ पे रेस्ट किया जाता है। जब बुद्धिस्ट मॉन्क थे वो अपने बुद्धा को, लॉर्ड बुद्धा को, उनके टीचिंग्स को, उनके दिए गए ज्ञान को एक प्रॉपर जगह पे जाके रिमेंबर करते थे, वहाँ पे पूजा करते थे, तो उसे चैत्य कहा जाता था। और जो विहार मतलब आराम स्थली, जहाँ पे बहुत ज़्यादा वो अपने ज्ञान को फैलाते फैलाते जब थक जाते थे, कहीं रुकने का होता था, तो विहारा बनाए जाते थे उनके लिए। तो विहारा पे जाके वो रुकते थे, वो भी गुफाएं जैसी होती थी, बट वहाँ पूजा नहीं होता था, वहाँ पे रेस्ट किया जाता था, ठीक। तो उसे विहारा कहते हैं। चैत्य मतलब पूजा करने का स्थल। तो चैत्य भी बनाया गया, तो देख पा रहे होगे आप, ये जो है आपका कान्हेरी चैत्य है, ठीक, ये आप देख पा रहे होगे कान्हेरी चैत्य। दूसरा है ये कार्ले चैत्य, देख पा रहे होगे मंदिर जैसा दिख रहा होगा आपको, ठीक, ये कान्हेरी चैत्य है, ठीक।
उसके बाद देखते हैं पल्लवा डायनेस्टी ने क्या किया। तो पल्लवा डायनेस्टी ने भी बहुत सारे रॉक कट आर्किटेक्चर बनाए। तो कौन से कौन से हैं? पहला तो मोनोलिथिक रथ था, रथ बनाए इन्होंने, पंच पांडव रथ, महिषासुर मर्दिनी रथ, ठीक है, ऐसे बहुत सारे रथ हैं। तो उसमें से अगर आपको एक रथ दिखाऊं तो ये रथ कुछ इस तरीके से दिखता है। आपको दिख रहा होगा चार पहिए हैं इसके, एक, दो, पीछे भी एक, इस साइड भी, जो कि आपको दिख नहीं रहा होगा इमेज में, इधर भी दो पहिए और है, मतलब टोटल चार पहिए, और आपको कोई खींचता हुआ कोई प्राणी दिख रहा होगा, ठीक। तो ये रथ की तरह आपको दिख रहा है, तो ये मोनोलिथिक रॉक से बना हुआ रथ है, ठीक है। पंच, इसमें बहुत सारे आजू बाजू रथ दिए हैं, किसी का नाम पंच पांडव रथ है, किसी का नाम महिषासुर मर्दिनी मठ है, रथ है सॉरी, ठीक। वैसे ही आपको मंदिर भी दिखते हैं, रॉक कट टेम्पल्स भी दिखते हैं, ठीक है। कौन से कौन से टेम्पल्स हैं, तो ये रही आपके पास सामने टेम्पल्स। अब जो रॉक कट टेम्पल्स थे ये महेंद्र वर्मन वन के द्वारा बनाए गए थे, और जो मोनोलिथिक रथ है वो नरसिंह वर्मन वन ने बनाए थे, ठीक है। दोनों ही अलग अलग राजा है। महेंद्र वर्मन वन जो थे वो अर्लियर थे, सेकंड इनके बेटे थे आपके नरसिंह वर्मन वन। फिर जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर का जो डेवलपमेंट हुआ वो नरसिंह वर्मन टू के टाइम पे हुआ, जिन्हें माम, मामला भी कहा जाता था, जिनके नाम पे उस एरिया का नाम भी पड़ा महाबलीपुरम, मामल्लपुरम, ठीक है। उन्होंने क्या बनाया था, सोर टेम्पल बनाया था, कैलाशनाथ टेम्पल बनाया था। अब वो तो टेम्पल पे आ गए, क्योंकि हम लोग रॉक कट आर्किटेक्चर के बारे में बात करें, इसलिए जो है नरसिंह वर्मन वन और महेंद्र वर्मन वन के बारे में हमें ज़्यादा पता होना चाहिए, ठीक। तो ये तो हमारे पास सर कंटेंट आ गया। तो पहले तो हमने देखा क्वेश्चन, क्वेश्चन के ऊपर देखा उसके प्रूफ कि भाई ये ऑलरेडी पूछा गया है कि नहीं, हवा में तो नहीं आ गया, तो प्रूफ देख लिए। प्रूफ के बाद हमने जो है कुछ कंटेंट देख लिया कि भाई अब हमको कंटेंट होना चाहिए। ये रहा कंटेंट मिल गया, Mauryan empire, Gupta empire, Rashtrakuta empire, Satavahana empire, Pallava empire, ठीक है। रॉक कट आर्किटेक्चर के रिगार्डिंग हमने सारे एम्पायर्स के important important rock cut architecture भी देख लिए। अब क्या आता है, अब मेंस का आंसर आता है। तो अब हम इसका आंसर को कैसे डील करेंगे? अब आंसर्स पता चल गए कि रॉक कट आर्किटेक्चर्स जो है हमको पता चलता है कि भाई अलग-अलग पीरियड में बनाए गए, अलग-अलग डायनेस्टी के द्वारा बनाए गए। अब कोई भी डायनेस्टी कोई भी रॉक कट आर्किटेक्चर बनाती है तो अपने उस पीरियड में जो कि हाईली एडवांस जो भी उनके पास इक्विपमेंट होंगे उसी के थ्रू बनाएंगे। तो उससे पता चलता है कि उस समय आर्ट एंड आर्किटेक्चर का कितना डेवलपमेंट था। ज़्यादा art and architecture well polished manner में हो रहा होगा तो इन द सेंस टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट भी वहाँ ज़्यादा होगा, वहाँ पे ज़्यादा दिमाग वाले लोग भी होंगे, ज़्यादा वहाँ पे ओपननेस होगा, सोशली ओपननेस होगा, ठीक। तो ऐसे क्वेश्चंस को हमें कुछ इस तरीके से डील करना चाहिए। तो ये आपके सामने क्वेश्चन वही का वही है।
अब उसको डील कैसे करें, तो डील करने के लिए हमारे पास ये रहा क्वेश्चन का आंसर कि भाई द रॉक कट आर्किटेक्चर। अब हाँ, जब आप आंसर राइटिंग करते हो तो आंसर राइटिंग में हमेशा जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं, जो कीवर्ड्स होते हैं, उसको आपको अंडरलाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो रॉक कट आर्किटेक्चर और different ancient dynasties significant source हैं। किसका सोर्स है? नॉलेज, ठीक है, हमारे आर्ट एंड हिस्ट्री का नॉलेज देते हैं, पता कराते हैं कि भाई उस डायनेस्टी में क्या हो रहा था। हर डायनेस्टी का अपना अलग-अलग यूनिक एक स्टाइल और टेक्निक है, ठीक है, मौर्य हो, गुप्ता हो या राष्ट्रकूटास हो। वैसे ही हमें जो है एग्जाम्पल के तौर पे क्या दिखता है, rock cut architecture Maurya dynasty की अगर बात करें तो हमारे पास बाराबर और नागार्जुना केव्स है, जो कि आजीविका और जैन एस्केटिक्स के लिए बनाया गया था, ठीक, बिहार में प्रॉपरली बनाया गया और ये अर्लीस्ट सर्वाइविंग एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। और ये बोस की खासियत, इन केव्स की खासियत क्या थी, तो दे बो शेप्ड आर्किस, जो उनके आर्क्स है, ठीक है, ऐसे आर्क होते हैं, ऐसे आर्क देखा होगा आपने, अभी रिसेंटली अभी देखा, कहाँ पे देखा, ये देखिए बाराबर केव्स, ये आर्क, ठीक है, इनके जो आर्क शेप्ड जो केव्स थे ये जो बहुत ही ज़्यादा फेमस थे। तो हमारे पास ये आ गया कि भाई हमने इमेज देखी, वही इमेज डिट्टो कॉपी कर दी वर्ड के फॉर्म में। तो ऐसे ही मेंस का आंसर राइटिंग लिखा जाता है। तो मौर्य के बारे में हमने बता दिया। अब हाँ, कभी भी आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन हो, हिस्ट्री का क्वेश्चन हो, ज्योग्राफी का क्वेश्चन हो या जी एस वन का कोई भी क्वेश्चन हो, उसमें आप जो है हो सके तो आप मैप को इंक्लूड करो। ये आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन था तो भी हमने इसमें मैप को इंक्लूड किया। कहाँ पे हमने लोकेशंस बताई कि भाई रॉक कट आर्किटेक्चर्स हमारे यहाँ पे कहाँ कहाँ देखने मिलते हैं, तो हमने एक मैप बना दिया। मैप में हमने बता दिया भाई स्टेट वाइज कि भाई बिहार में बाराबर केव्स हैं, नागार्जुनी केव्स हैं, तमिलनाडु में हमारे पास मोनोलिथिक रथास है, रॉक कट टेम्पल्स हैं, फिर कर्नाटका में हमने बादामी केव्स बता दी, फिर महाराष्ट्र में हमने एलोरा केव्स, कैलाश टेम्पल, कान्हेरी काल्य चैत्य, फिर अजंता केव्स बता दी, मध्य प्रदेश में हमने उदयगिरी केव्स और बाघ केव्स बता दी। अब ये ऑलरेडी हमने ये कंटेंट अभी रिसेंटली पढ़ा था, इसलिए जो है हमने ये सब चीज़ों को डिस्कस किया, ठीक, और ये हमने यहाँ पे बता दिया। तो यही इम्पोर्टेंट है, यही आपको मार्क्स भी दिलाएगा, ठीक। फिर हमको दूसरा गुप्ता डायनेस्टी के बारे में थोड़ा बता देना है कि भाई गुप्ता डायनेस्टी में हमने क्या क्या देखा। तो गुप्ता डायनेस्टी में हमने बाघ केव्स देखी, अजंता केव्स के बारे में बात की, उदयगिरी केव्स के बारे में बात की। तो उसमें से दो तीन एग्जाम्पल हमको यहाँ पे बता देना है। तो rock cut architecture of Gupta dynasty, ठीक है, गुप्ता डायनेस्टी का जो रॉक कट आर्किटेक्चर है उसमें हमने क्या क्या देखा।
तो भाई ये गोल्डन एज था रॉक कट आर्किटेक्चर का। कौन सी कौन सी केव्स थी? उदयगिरी केव्स, खंडेरी केव्स, ठीक, जो कि वैल्यूएबल इंसाइट्स देती है उस टाइम के रिलीजियस बिलीफ्स और आर्टिस्टिक ट्रेडिशन के बारे में, ठीक है। And they are Ajanta caves जो है, they are notable for its ornate carving and sculptures, ठीक। अभी हमने अजंता के उसमें देखा पद्मपानी, बोधिसत्व पद्मपानी की पेंटिंग देखी तो कितनी ज़्यादा ऑर्नेट थी, ठीक। उसके बाद सिमिलरली राष्ट्रकूटा डायनेस्टीज़ के बारे में बताना है। राष्ट्रकूटा डायनेस्टी का जो एक प्रॉपर कैलाश टेम्पल था, ठीक है, वो एक सिंगल एग्जाम्पल है जो कि टॉप डाउन अप्रोच से बनाया गया है। तो ऐसे ही हमें क्वेश्चंस को डील करना है। अब इसका जो है सिंपल हमको वापस से क्वेश्चंस के अंदर जाना, आ जाना है कि represent one of the important source of knowledge, कैसे डिस्कस करना है ना इसके बारे में, तो बताना है। तो rock cut architecture in India is considered to be one of the most important source of knowledge. कैसे? तो पहला एग्जाम्पल दे दो, दूसरा एग्जाम्पल दे दो, तीसरा एग्जाम्पल दे दो और एक लास्ट में कंक्लूजन दे दो। तो क्या दिया हमने पहले कि the rock cut architecture is unique form of art and architecture expression which allows to see the skills and craftsmanship of ancient Indian artist and architectures, ठीक है। तो ये कोई भी आर्किटेक्चर अगर आप देखते हो तो वो आर्किटेक्चर बताता है कि उस समय पे कितना ज़्यादा एडवांसमेंट था, ठीक है, वहाँ पे आर्किटेक्ट्स और आर्टिस्ट कितने ज़्यादा एडवांस थे, ठीक। सेकेंडली क्या बताएगा कि भाई सेकेंडली ये बताएगा कि उस टाइम पे रिलीजियस और कल्चरल बिलीफ्स क्या हुआ करते थे, ठीक। फिर और क्या बताएगा कि भाई प्लेसेस ऑफ वर्शिप्स कहाँ बनाए जाते थे, उसकी कार्विंग्स कैसी होती थी, ये सब चीज़ें जो है हमें रिलीजियस प्रैक्टिसेस वगैरह सब उस प्रॉपर आर्किटेक्चर से पता चल सकता है। थर्डली क्या बताओगे, rock cut architecture is an important source of historical information. Obvious सी बात है, हमें बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस देखने मिलते हैं, बहुत सारे मंदिर में कॉपर प्लेट्स भी दिखती हैं, ठीक है, बहुत सारे, अ, रॉयल ऑर्डर्स भी दिखते हैं, जिसकी वजह से हम लोग हिस्ट्री को वापस से रीराइट कर पाते हैं, वापस से इमेजिन कर पाते हैं, ठीक। और पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कंडीशंस भी पता चलती है। और कमीशन किसने बनाया था, ठीक है, कहीं कहीं पे ऑर्डर्स दिए रहते हैं, जैसे मैंने बताया रॉयल ऑर्डर्स दिए रहते हैं, तो वो रॉयल ऑर्डर्स बताते हैं कि आखिर ये बड़ा सा आर्किटेक्चर किस राजा के ऑर्डर पे बनाया गया था, ठीक है, किसके द्वारा कमीशन किया गया था। फिर और इंस्क्रिप्शंस देखने मिलते हैं, कार्विंग्स देखने मिलती है, जो कि हमें एक बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है कि उस टाइम पे पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिकल कंडीशंस क्या थी। फिर लास्टली हमको कंक्लूजन में लिख देना है कि the rock cut architecture of different ancient dynasty of India is rich source of knowledge about early Indian art and history. Each dynasty has its own unique style and techniques of rock cut architecture that provide valuable insights to culture, religious, artistic tradition of that period. तो सिर्फ और सिर्फ हमको इतना ही दिमाग लगाना है, ठीक है। अगर आप देख पा रहे होगे तो हमें सिर्फ और सिर्फ इतना ही कंक्लूजन में लिखना है। तो ये था आपका पूरा एक 150 वर्ड्स का क्वेश्चन एंड आंसर। तो हमें कुछ इस तरीके से मेंस के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। पहले क्या करना है, सिंपल हम पहले देखेंगे क्वेश्चंस को, उसके पहले हम लोग क्या करना चाहिए, हमको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालिसिस करना है। एनालिसिस करने के बाद पता चल जाएगा कि भाई ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो उन्हीं क्वेश्चंस के थ्रू हमें एक प्रॉपर फ्रेमवर्क बनाना है कि भाई ठीक है, रॉक कट आर्किटेक्चर के बारे में पूछा है तो हम सारी डायनेस्टीज़ को ले लेते हैं, हर एक डायनेस्टीज़ का रॉक कट आर्किटेक्चर देख लेते हैं, फिर उसका कंटेंट हमारे पास मिल गया। अब उसी कंटेंट को हमको जो जो विटनेस हो रहा है, जैसे कि अभी हमने देखा कि भाई हमको आर्क शेप दिख रहा है बराबर के उसमें, जो कि मौर्यन एम्पायर के टाइम पे था, तो वही सब चीज़ें हमें दिख लिखनी है, ठीक है। गुप्ता डायनेस्टी में जो गोल्डन एज था वो गोल्डन एज लिखना है। राष्ट्रकूटा डायनेस्टी में भाई हमने कैलाशनाथ टेम्पल देखा, वो कैलाशनाथ टेम्पल हमने लिख देना है। तो हम लोग प्रीलिम्स के रिगार्डिंग पढ़ तो रहे हैं, लेकिन कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग प्रॉपर एनालिसिस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे ही एनालिसिस करके हमें आंसर राइटिंग करनी चाहिए। और आंसर राइटिंग आप डेली एक आंसर लिखिए, इनफ है, लेकिन इसको धीरे धीरे बढ़ाते जाइए। दो महीने बाद आप क्या करिए, दो आंसर लिखिए, फिर तीन आंसर डेली लिखिए, पांच आंसर डेली लिखिए, बट लिखते रहिए, तो ही आपको ये फ्रूटफुल रिजल्ट्स देंगे, ठीक है। तो इसी के साथ आज का अपना लेक्चर एंड करते हैं। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, और ऐसे ही वीडियोस आने वाले टाइम पे मिलते रहेंगे। Thank you so much.